तो सबसे पहले तो यह जो आप दोनों में difference create कर रहे हैं ना mind और heart में, इसमें एक्चुर में कोई difference नहीं है, क्योंकि अंदर जो भी आपके thoughts आते हैं, वो सारे brain में ही आते हैं, तो अगर मैं आपसे पूछू यह thought कहां से आ रहा है, आपके दिल से आ रहा है, दिमाग से आ रह पहा है, तो ideally आपको life में कभी भी अपने दिल की नहीं सुननी चाहिए, यह thought mind में लाना ही नहीं चाहिए, कि मुझे दिल के साब से चलना है, use your brain, use thought, use your logic, अगर दो options आपके mind में हैं, तो पहले उसको paper पर लिख दो, कि छोटे से छोटे level पर यह जो दो options हैं, इसके एक तो क्या pros and cons है, तो एक paper हो गया, उसमें option one हो गया, option two हो गया, option one के pros and cons, option two के pros and cons, पहले तो उसको देखो, और pros and cons सिर्फ अभी मत देखना, नहीं तो confused हो जाओगे, 10 years down the line देखो, अगर मैं यह करता हूँ अगले 10 साल तक, तो 10 साल बाद मेरी life कैसी होगी?